जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों स्वागत है आपका अपना YouTube channel study with ok में। दोस्तों आज हम पढ़ेंगे क्लास ट्वेल्व के चैप्टर थ्री। आज हम पढ़ेंगे क्लास ट्वेल्व के चैप्टर थ्री है, ये पॉलिटिकल साइंस है, जो आपके क्लास में पॉलिटिकल साइंस चलता है दोस्तों, जिसका चैप्टर थ्री हम बोर्ड एग्जाम में जितने भी आपके एमसीक्यू क्वेश्चन पूछे जाते हैं उस सारे एमसीक्यू क्वेश्चन को इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। तो आप इस वीडियो में बने रहिए, ध्यान से देखिए, क्योंकि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए ये वीडियो बहुत ही वीवीआई इंपॉर्टेंट होने वाली है। इसमें टोटल एमसीक्यू पच्चीस रहेंगे और सारे आपके जो बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं वही सारे क्वेश्चन रहेंगे। तो इस वीडियो को आप ध्यान से देखें। और इससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप भी क्लास ट्वेल्व में अच्छे खासे मार्क्स हासिल करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि हमारे यूट्यूब चैनल में आपके बोर्ड एग्जाम की तैयारी बेहतरीन तरीके से चल रही है। तो आप वहाँ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वहाँ से तैयारी कर सकते हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इस सुपर फास्ट वीडियो को शुरू करते हैं। और तो पहला क्वेश्चन कह रहा है कि नाइन इलेवन की घटना की अमेरिका के लिए क्या स्थान रखती है। तो इसमें ऑप्शन है छोटी घटना, बड़ी घटना, अब तक की सबसे बड़ी घटना या नगण्य। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो अब तक की सबसे बड़ी घटना, क्योंकि अमेरिका में ये अब तक की सबसे बड़ी घटना है नौ सितंबर की घटना। कितना? नौ सितंबर की घटना जो है वो अब तक की सबसे बड़ी घटना है, क्योंकि इसमें चार परमाणु हमले हुए थे और ये आतंकवादी द्वारा किया गया था, जिसमें दो है सो न्यूयॉर्क के एक ऑफिस में गिराया गया था, जिसमें एक दक्षिणी और एक पूर्व में गिराया गया था, दो बम गिराया गया था। और तीसरा बम जो गिराया गया था वो पेंटागन के रक्षा मंत्री के ऑफिस में गिराया गया था। कहाँ पे गिराया तो, तो एक ऑफिस में गिराया था। और चौथा जो बम था वो था पेंसिल्वेनिया में एक रक्षा मंत्री की इमारत से टकराना था, लेकिन वो पेंसिल्वेनिया के खेत में गिर गया था, खेत में गिर गया था। तो ये नाइन इलेवन की घटना आपको याद रख सकते हैं दोस्तों, क्योंकि ये है सो आपके सब्जेक्टिव भी पूछा जा सकता है। अब चलिए क्वेश्चन नंबर टू को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा है कि प्रथम खाड़ी युद्ध का संबंध था, तो इसमें जो होगा सोवियत संघ के ईरान और अफगानिस्तान से अमेरिका द्वारा अपने लगभग चौंतीस देशों की सेनाओं पर इराक पर हमला, और मिस्र, फिलिस्तीन और इराक झगड़े, इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि जो अमेरिका था वो इराक पे हमला किया था चौंतीस देशों की सेना लेकर। कितने? चौंतीस देश उसमें शामिल थे और उसमें जो थे तीन हजार से अधिक लोग मारे गए थे। और इसमें जो था अमेरिका द्वारा ये इराक पर हमला किया गया था, और अमेरिका जो था ये इराक के जो तेल जो है ईंधन उसका हथियाने का ही मन था अमेरिका को। तो इसे भी आप अच्छा से याद रखें, खाड़ी युद्ध क्या है, खाड़ी युद्ध से आप क्या समझते हैं, ये भी आपके ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों पूछे जा सकते हैं। उसके बाद देखते हैं तीसरा है खाड़ी युद्ध को कंप्यूटर युद्ध क्यों कहते हैं। तो जो खाड़ी युद्ध है इसके ऑप्शन है इनमें से कंप्यूटर जैसे हथियार थे, इसमें स्मार्ट बमों का प्रयोग किया गया था, कंप्यूटर से युद्ध की गतिविधि मिल रही थी, इनमें से कोई नहीं। तो जो खाड़ी युद्ध था उसमें स्मार्ट बमों का प्रयोग किया गया था। क्या था? स्मार्ट बमों का प्रयोग किया गया था, इसीलिए इसे हमें खाड़ी युद्ध अर्थात कंप्यूटर युद्ध के नाम से भी जानते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर क्या रहा है कि प्रथम खाड़ी युद्ध जीतने का श्रेय किसे प्राप्त हुआ? तो आप जान सकते हैं कि प्रथम युद्ध जो था वो अमेरिका जीता था। कौन जीता था? अमेरिका। तो इसका सही जो आंसर है संयुक्त राज्य अमेरिका, यह है प्रथम खाड़ी युद्ध जीता था इराक से। उसके बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव है, उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में चुनाव में जॉर्ज बुश को किसने हटाया? तो उसका जो सही आंसर हो जाएगा वो क्लिंटन क्लिंटन ने हटाया था। किसने हटाया था? क्लिंटन ने। क्वेश्चन नंबर सिक्स को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है कि ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म ने मुख्य सेना किसने थी, किसकी थी? तो उसका जो सही आंसर हो जाएगा वो अमेरिका की थी। किसकी थी? तो अमेरिका की थी। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन को देखेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर सेवन कह रहा है कि संयुक्त राज्य अमेरिका के कुल कितने राज्य हैं? तो अभी अमेरिका में जो है पचास राज्य हैं। कितने हैं? और हमारे भारत में बोला जाए तो हमारे भारत में कितने हैं? उनतीस थे, एक कम हो गया, अभी अट्ठाईस है। कितने हैं? अट्ठाईस है। और अमेरिका में पचास राज्य हैं। उसके बाद देखते हैं ब्रेझनेव किस देश के राष्ट्रपति थे? तो आप इसको बता सकते हैं सोवियत संघ के राष्ट्रपति के थे। किसके थे? सोवियत संघ के राष्ट्रपति थे। अब उसके बाद में देखते हैं न्यूयॉर्क स्थित वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर आतंकवादी का कब हमला हुआ? तो ये सितंबर दो हज़ार एक में हुआ था। वही जो आपको बताया गया है कि खाड़ी ये जो परमाणु हमला हुआ था अर्थात परमाणु हमला हुआ तो वो वर्ल्ड ट्रेड सेंटर में इसमें दो बम गिराया गया था वर्ल्ड ट्रेड सेंटर में, ये हुआ था सितंबर अर्थात नाइन इलेवन का ये भी घटना है दोस्तों, नाइन इलेवन की ये घटना है सितंबर दो हज़ार एक। उसके बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन कह रहा है कि निम्न में से कौन सा शहर किसी देश की राजधानी नहीं है? तो इसमें देखते हैं डरबन, तेहरान ईरान का तेहरान है, बगदाद इराक का है, चेन्नई चेन्नई हमारे देश में ही पड़ता है और ये किसी किसी का भी राजधानी नहीं है। उसके बाद अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन नंबर क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन नंबर कह रहा है इलेवन, क्वेश्चन इलेवन कह रहा है कि सैन्य बल के सैन्य बल के चार लक्षणों में से किस लक्षण को अमेरिका नहीं प्राप्त कर कर सका? तो जीतना वो तो जीत गया था, अपराध करना अपराध बहुत करता था, दंड दंड देना दंड भी बहुत देता था, लेकिन कानून व्यवस्था ये सही हो जाएगा, कानून व्यवस्था वो प्राप्त नहीं कर सका था। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि प्रथम खाड़ी युद्ध किस वर्ष लड़ा गया? पर जो पहला खाड़ी युद्ध है किस वर्ष लड़ा गया? तो आप उन्नीस सौ इक्यानवे में। कब? उन्नीस सौ इक्यानवे में लड़ा गया था। और किसके किसके बीच हुआ था? तो अमेरिका और चौंतीस देश थे इसमें, और इराक पर हमला हुआ था। किसके? इराक पर। इसे हम लोग प्रथम खाड़ी युद्ध कहते हैं। कब हुआ था? तो उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था। क्वेश्चन नंबर थर्टीन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन कह रहा है कि ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म जो थे ये किसके संबंध संबंधित थे? तो ये प्रथम खाड़ी युद्ध के संबंध में थे। संबंधित किससे संबंधित है? तो प्रथम युद्ध के खा, खाड़ी युद्ध के संबंधित है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर जो फोर्टीन है, फोर्टीन कह रहा है शीत युद्ध का अंत कब हुआ? तो शीत युद्ध का जो अंत हुआ था वो उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में हुआ था। और शीत युद्ध की शुरुआत कब हुई थी? तो उन्नीस सौ पैंतालीस से, अर्थात उन्नीस सौ पैंतालीस से शीत युद्ध का दौर शुरू हुआ था और उन्नीस सौ इक्यानवे तक चला था। किसके किसके बीच चला था दोस्तों? तो यू एस एस आर के बीच चला था और यू एस ए के बीच चला था, यू एस ए के बीच चला था। क्वेश्चन नंबर अगला देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कह रहा है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कह रहा है कि संयुक्त राष्ट्र ने कुवैत में को मुक्त कराने हेतु किस बात की अनुमति दी थी? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो संयुक्त राष्ट्र संघ जो था वो किसके अनुमति दे दी? तो, तो बल प्रयोग का जो था इसका सही आंसर हो जाएगा बल प्रयोग, क्योंकि कुवैत को जो है वो अमेरिका जो कह दिया था कि आप बल प्रयोग कर सकते हैं, तो बल प्रयोग इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन कह रहा है कि कौन सी अर्थव्यवस्था सबसे बड़ी है? इसमें है कौन सी अर्थव्यवस्था सबसे बड़ी है? तो ब्रिटेन की अर्थव्यवस्था, जापान की अर्थव्यवस्था, अमेरिका की अर्थव्यवस्था, इंग्लैंड की अर्थव्यवस्था। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो जापान की अर्थव्यवस्था अभी सही है, अर्थात सबसे बड़ी है। Question number question number seventeen है कि प्रथम खाड़ी युद्ध किसे कहा जाता है? प्रथम खाड़ी युद्ध किसे कहा जाता है? तो इसे आप जान गए होंगे क्योंकि पिछले वीडियो में आपका जिक्र हो गया इराक कुवैत अमेरिका की लड़ाई को। इराक कुवैत अमेरिका की लड़ाई, इराक कुवैत और अमेरिका जो दो दोनों थे ये आपस में कुवैत के चक्कर में ही ये अमेरिका इसका सहयोग कर रहा था कुवैत को, तो ये दोनों साथी थे और इराक पे हमला हुआ था। तो ये प्रथम खाड़ी युद्ध इसे ही ये तीन महत्वपूर्ण देश थे। उसके बाद में अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन कह रहा है कि क्वेश्चन नंबर सेवनटीन कह रहा है दोस्तों कि किस देश ने दो हज़ार तीन में संयुक्त राष्ट्र संघ की अपेक्षा करके इराक पर आक्रमण किया? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा कि अमेरिका ने किया। किसने कर, किया था? तो अमेरिका ने किया था। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन कह रहा है कि संयुक्त राष्ट्र अमेरिका का प्रथम राष्ट्रपति कौन था? तो इसका जो सही हो जाएगा वो हो जाएगा जॉर्ज वाशिंगटन। कौन? जॉर्ज वाशिंगटन संयुक्त राष्ट्र के प्रथम राष्ट्रपति थे। क्वेश्चन नंबर संयुक्त ट्वेंटी जो है क्वेश्चन नंबर वो कह रहा है संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के वर्चस्व की शुरुआत सोवियत संघ के विघटन के साथ कब शुरू हुई? कब शुरू हुई? तो जो सोवियत संघ के विघटन जो हो गया था उसके बाद अमेरिका का जो वर्चस्व हुआ था वो कब से शुरू हुआ था? सोवियत संघ के विघटन जो हुआ था उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में हुआ था, तो उसका वर्चस्व भी बढ़ गया था कब? उन्नीस सौ इक्यानवे में, और एक ध्रुवीय देश बन गया था, अर्थात एक महाशक्तिशाली मात्र एक ही देश अपने आप में बन गया था। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है कि अगस्त उन्नीस सौ तीस ईस्वी में इराक ने किस पर हमला किया था? तो उन्नीस सौ तीस में जो था वो कुवैत पर हमला किया था, इसीलिए प्रथम खाड़ी युद्ध हुआ था। कुवैत पर हमला किया था किसने? तो इराक ने किया था। चलिए अगला क्वेश्चन नंबर देखते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन क्या कह रहा है? ट्वेंटी टू दोस्तों, ट्वेंटी टू क्या कह रहा है? ट्वेंटी टू कह रहा है कि वर्चस्व के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो इसका जो ऑप्शन है किसी एक देश के अगुवाई या प्रबल है। इसका प्रयोग प्राचीन यूनान के एथेंस की प्रधानता को चिन्हित करता है। वर्चस्वशील देश की सैन्य शक्ति अजेय होती है। वर्चस्वशील स्थिति नियत होती है जिसके एक बार वर्चस्व कायम कायम इसका उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं, तब पूरा एक क्वेश्चन पढ़ा लेगा, ऑप्शन जो है पूरा पढ़ाएगा। तो इसमें है कि वर्चस्व की स्थिति में नियत होती है जिसके एक बार वर्चस्व कायम कर लिया उसने हमेशा द के लिए वर्चस्व कायम कर लिया। तो उसका जो सही हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी को आप ध्यान से पढ़िए, उसके बाद आपको समझ में आ जाएगा कि ऑप्शन नंबर डी क्या कह रहा है। उसके बाद अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री कह रहा है कि इराक पर आक्रमण करने का अमेरिका का वास्तविक उद्देश्य क्या था। तो उसका जो सही आंसर हो जाएगा इराक द्वारा सामूहिक संहार के हथियार बनाने का रोकना, सैनिक ठिकाना को प्राप्त करने के लिए, इराक के तेल भंडार को नियंत्रण करने के लिए, इराक में शासन स्थापित करने के लिए। तो उसको जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा कि इराक के तेल भंडार प्राप्त करने के लिए अर्थात नियंत्रण करने के लिए अमेरिका जो था वो इराक पे उसके तेल भंडार को हथियाना चाहता था, इसीलिए ये वास्तविक उद्देश्य इसका यही था। ठीक है, उसके बाद अगला क्वेश्चन नंबर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर कह रहा है कि शीत युद्ध के बाद विश्व की सबसे बड़ी शक्तिशाली के रूप में किसका उभार हुआ? तो किसका हुआ था? तो अमेरिका का हुआ था। किसका? अमेरिका का हुआ था। शीत युद्ध के बाद अर्थात उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद एकमात्र महाशक्ति देश कौन बच गया था? तो अमेरिका, अमेरिका। उसके बाद अगला क्वेश्चन नंबर देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव कह रहा है कि शीत युद्ध के पश्चात संयुक्त राज्य अमेरिका का प्रमुख कहा जाता है। एक ध्रुवीय एक ध्रुवीय विश्व का दौर, बहुध्रुवीय विश्व का दौर, अर्थात इसका ऑप्शन और है उसमें दो ध्रुवीय विश्व का दौर और इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एक ध्रुवीय देश विश्व का दौर, क्योंकि जो इसमें जो उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद मतलब शीत युद्ध के पश्चात जो था वो एकमात्र विश्व युद्ध मतलब विश्व विख्याता बन गया था, वो अमेरिका बन गया था, इसलिए इसे क्या कहा जाता है, एक ध्रुवीय विश्व का दौर। और उन्नीस सौ पैंतालीस में अगर देखा जाए, उन्नीस सौ पैंतालीस में तो दो ध्रुवीय विश्व दौर था, एक संयुक्त राष्ट्र अमेरिका था और एक सोवियत संघ था। लेकिन सोवियत संघ में जो था वो उन्नीस सौ इक्यानवे में विघटन हो गया था, उन्नीस सौ इक्यानवे में उसका विघटन हो गया था। उसके बाद एकमात्र अमेरिका जो था वो ध्रुवीय देश बन गया था। तो इसी के साथ हमारा ये जो वीडियो है ये समाप्त होता है दोस्तों। बहुत बहुत धन्यवाद। और इसी तरह आप हमारे यूट्यूब चैनल को विजिट करते रहिए, क्योंकि आप हमारे यूट्यूब चैनल में जितने भी प्लेलिस्ट पर वीडियो है उसे आप देख सकते हैं और अपने बोर्ड एग्जाम की तैयारी कर कर सकते हैं। तो अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि टैप टैपिंग करने में बहुत ही मेहनत लगता है दोस्तों। तो फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।